नमस्कार स्वागत है आपका बिहारी नूज में महरत नसेन भारती आज हम बात करेंगे पस्चिम बंगाल में हो रहे हैं बिधान सवाद चुनाव के बारे में बिधान सवाद चुनाव में जीत हासिल करने के बाद बीजीपी का पूरा ध्यान पस्चिम बंगाल में जीत की ओ प्रतिसात बोट मिले थे जिसमें बीजेपी की मातर तीन सीटे ही जीत पाई थी 2019 के लोग सवा चुनाव में इसीती एकदम से अलग हो गई पस्ची मंगाल में बीजेपी दुसरी सबसे बड़ी पार्टी बन कर सामने आई आपको बता दें कि पस्ची मंगाल में दूसर 94 सीटे हैं जिनमें से दो सीटें मनुनित की जाती है ऐसे में दूसर 92 सीटों पर बिधान सवा का चुनाव होना है अगले साल पस्चिम मंगाल में होने वाले विदान सभा चुनाव की तैयारी बिहार में भी सुरू हो गई है पस्चिम मंगाल चुनाव के लिए जैदियू की तैयारी चल रही है वही दूसरी ओर बिहार की मुख भी पच्छी राज़त पस्चिम मंगाल में चुनाव में अप अमतावनर जी को मजबूत करेगी अभी इस परमंथन जारी है वही इस से पहले जदियू के राष्टिये महासचीव और पार्टी के पस्चिम बंगाल में चुनाव परवारी गुलाम रसूल बलियाबी ने कहा है कि पस्चिम बंगाल में पार्टी की एकाई कम से कम 75 सीटों प बढ़ भी सकती है बलियाबी ने कहा कि उनकी पार्टी पहले भी पस्चिम बंगाल में विधान सवा चुनाव लड़ चुकी है उन्होंने कहा कि हम इस बार भी ऐसा करना चाहेंगे हमारी पार्टी ने मालदा सिलिगुडी मुर्सीताबाद पुरूलिया बाकूरा और नंद कुमार के बिहार के सुसासन की चर्था परदेश के आसपास के राज्यों में भी है बिहार के राजिएंतिक पार्टियां जो साल 2016 में भी चुनाव मैदान में उतरी थी अगर हम उसके परदरसन को देखे तो सबसे पहले हम बात करते हैं माकपा की माकपा ने 11 उमिद्वारो को चुनाव मैदान में उतरा था लेकिन किसी को जीत नहीं मिली और अगर वहीं उनके बोट की बात करें तो 40,320 बोट उन्हें मिले थे वहीं अगर हम राज़त की बात करें तो राज़त दिमातर एक उमिद्वार को चुनाव मैदान में उतरा और वह भी उमिद्वार हार अगर उनके वोट की बात करें तो उन्हें 13200 वोट मिले थे अब हम बात करते हैं लोजपा की लोजपा ने बंगाल में सबसे ज़्यादा उनिस उमिदवारों को चुना मैदान में उतारा था लेकिन एक भी उमिदवार जितने में सफल नहीं हो सका वहीं अगर हम बोट की बात करें तो लोजपा को 13200 वोट मिले थे तो इस हिसाब से बंगाल चुनाव में बिहार की राजनीतिक पार्टियों का परदरसर बहुत अच्छा नहीं रहा था लेकिन इस वार एक बार फिर से जदियों और राजद चुनाम मैदान में उतरने की तैयारी में लगी हुई है ऐस अरे नियूज के साथ मुझे दीजी अजाजत धन्यवाद